Hello friends, welcome back to my channel Harji Creations. इस वीडियो में मैं आज आपको एक बहुत ही इजी knitting पैटर्न बताने जा रही हूँ जिसे हम अपनी किसी भी knitting प्रोजेक्ट पे यूज़ कर सकते हैं। ये पैटर्न बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत पैटर्न है। ये पैटर्न टोटल फोर रोज़ का पैटर्न है और ये फाइव के multiple and plus two edge stitches में बनके तैयार हो जाता है। ये राइट साइड से कुछ ऐसे दिखाई देता है और ये रॉन्ग साइड से ऐसे दिखाई देता है। So let's start the pattern. Friends, before starting the pattern, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। फ्रेंड्स, इस पैटर्न को बनाने के लिए मैंने अपनी नीडल पे टोटल ट्वेल्व स्टिचेस लिए हैं, फाइव का multiple ten and plus two edge stitch. So let's start its first row. Right side slip the edge stitch. Edge stitch को हम ऐसा स्लिप कर लेंगे। अब इसके बाद हमारा पैटर्न शुरू होगा and the pattern is slip one stitch purl wise. जैसे हम उल्टा बुनते हैं वैसे ही एक स्टिच को हम बिना बुने उतार लेंगे। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टिच को हम सीधा बुनेंगे, लेकिन दो बार धागे को सिलाई पे घुमाएँगे। Knit this stitch with double time yarn over से सीधा बुन लिया। ऐसे हम थ्री टाइम्स करेंगे, वन, फिर से इसे सीधा बुनेंगे और ऐसे टू टाइम धागे को लपेटेंगे और इसे सीधा बुन लेंगे। Again repeat for third time, फिर से इसे सीधा बुनेंगे और इसे ऐसे डबल टाइम यार्न ओवर कर लेंगे। धागा इधर ही रखेंगे और एक स्टिच को हम ऐसे पर्ल वाइज स्लिप कर लेंगे जैसे हम उल्टा बुनते हैं। यही पैटर्न हम अपनी पूरी रो में रिपीट करते जाएँगे। फर्स्ट स्टिच हमारा एज स्टिच था, यहाँ से हमारा पैटर्न शुरू होता है। तो एक स्टिच को हम पर्ल वाइज स्लिप कर लेंगे। इसके बाद थ्री स्टिचेस को हम सीधा बुनेंगे। Knit three stitches with double time yarn over, again slip one stitch. We will repeat this pattern in the whole row. पूरी रो में हम अपना यही पैटर्न रिपीट करते जाएँगे and the repeat pattern is slip one stitch purl wise, purl wise एक स्टिच को स्लिप कर लेंगे। Then next stitch को हम डबल टाइम यार्न ओवर करेंगे और इसे सीधा बुन लेंगे। Knit stitch with double time yarn over. ऐसे हम तीन स्टिच सीधे बुनेंगे और डबल टाइम ऐसे यार्न ओवर करेंगे। ये टू, ये three, then slip one stitch. ये टू टाइम हमारा पैटर्न बन गया। लास्ट में एज स्टिच होगा तो उसे हम सीधा ही बुन लेंगे, knit the edge stitch. Second row wrong side slip the edge stitch. Edge stitch को हम ऐसा स्लिप कर लेंगे। After that our pattern will be start and the pattern is, अब इस स्टिच को जिसे हमने स्लिप किया था इसे उल्टा बुन लेंगे, पर्ल वन स्टिच। अब हमने अपनी फर्स्ट रो में ये डबल टाइम यार्न ओवर करके थ्री निट स्टिच बनाए थे। अब इन्हें अनरैप कर देंगे, इसकी यार्न को ऐसे करके इसे ड्रॉप कर देंगे एक्स्ट्रा यार्न को, वन टू एंड ये थ्री।
Then again shift into the left needle, इसे फिर से हम अपनी लेफ्ट नीडल पे ऐसे शिफ्ट कर लेंगे। अब जैसे हम अपनी लेफ्ट केबल बनाते हैं वैसे करेंगे। ये थर्ड स्टिच को थ्रो द बैक साइड ऐसे लेंगे और इन टू स्टिचेस को आगे की तरफ से ऐसे लेंगे। Now it shift into the left needle again और इन तीनों को हम उल्टा बुन लेंगे। Purl these three stitches, one two and three. ये हमारी लेफ्ट केबल बन गई। इसके बाद एक स्टिच हम उल्टा बुनेंगे, पर्ल वन स्टिच। यही पैटर्न हम अपनी पूरी रो में रिपीट करते जाएंगे and the repeat pattern is purl one stitch, एक स्टिच उल्टा। देन इन थ्री स्टिचेस की जो एक्स्ट्रा यार्न थी उसे हम अनरैप कर देंगे ऐसे, वन, ये two and is three. Then again shift into the left needle, इन्हें हमने लेफ्ट नीडल पे शिफ्ट किया। अब इन थ्री स्टिचेस की हम लेफ्ट केबल बनाएंगे। थर्ड स्टिच को थ्रो द बैक साइड ऐसे लेंगे और इन टू स्टिचेस को आगे की तरफ से ऐसे लेंगे। Now shift into the left needle again और इन तीनों को हम उल्टा बुन लेंगे। Purl these three stitches, then purl one stitch. ये टू टाइम्स हमारा पैटर्न बन गया। लास्ट में हमारा एज स्टिच होगा तो उसे हम उल्टा ही बुन लेंगे, purl the edge. Third row slip the edge stitch, edge stitch को हमने स्लिप कर लिया। इसके बाद हमारा पैटर्न शुरू होगा and the pattern is slip one stitch purl wise. एक स्टिच को स्लिप किया, इसके बाद नेक्स्ट स्टिच को हम सीधा बुनेंगे लेकिन दो बार धागा ऐसे सिलाई पे घुमाएंगे। Knit this stitch with double time yarn over. ये हम थ्री टाइम करेंगे, तीन सीधे स्टिच बनाएंगे और डबल टाइम यार्न ओवर करेंगे। Knit three stitches with double time yarn over. ये थ्री स्टिचेस बन गए, तीन बार, अ, तीन स्टिच बन गए, दो बार धागे को सिलाई पे घुमा के। नेक्स्ट स्टिच को हम ऐसे ही स्लिप कर लेंगे। We will repeat this pattern in the whole row. पूरी रो में अपना यही पैटर्न रिपीट करते जाएंगे and the repeat pattern is slip one stitch, एक स्टिच को स्लिप किया, देन नेक्स्ट स्टिच को हमने डबल टाइम यार्न ओवर करके सीधा बुन लिया। अब हम ऐसे ही थ्री स्टिचेस सीधे बुनेंगे और ऐसे दो बार धागे को अपनी सिलाई पे घुमाएंगे। Knit three stitches with double time yarn over, ऐसे। Then slip the next stitch. Last में हमारा एज स्टिच होगा तो उसे हम सीधा ही बुन लेंगे। Knit the edge stitch also. Fourth row slip the edge stitch, edge stitch को हमने स्लिप किया। अब इसके बाद हमारा पैटर्न शुरू होगा and the pattern is purl one stitch, एक स्टिच उल्टा। अब ये जो हमने यार्न रैप की थी फिर से उसे अनरैप करेंगे, एक्स्ट्रा यार्न को ऐसे ड्रॉप करेंगे, वन, ये टू, ये थ्री।
अब इन्हें फिर से शिफ्ट करेंगे अपनी लेफ़्ट नीडल पे शिफ्ट किया। अब इनकी हम टू बाय वन की राइट केबल बनाएँगे इन टू स्टिचेस को। ये जो टू स्टिचेस हैं, उन्हें आगे की तरफ़ से फ्रॉम the front side और ये फ़र्स्ट वन को ऐसे फ्रॉम the back side ऐसे ले लेंगे। Again shift into the left needle और इन तीनों को हम उल्टा बुन लेंगे। Purl these three stitches one then two and three then purl the next stitch एक स्टिच फिर से उल्टा बुनेंगे। यही पैटर्न हम अपनी पूरी रो में रिपीट करते जाएँगे and the repeat pattern is purl one stitch एक स्टिच उल्टा, जिसे हमने अपनी पिछली सिलाई में स्लिप किया था, उसे उल्टा बुन लिया। अब इन थ्री स्टिचेस की जो डबल यार्न ओवर किया था एक्स्ट्रा यार्न को अनरैप कर देंगे ऐसे करके वन ये two and three now shift into the left needle left needle पे डाला। इन थ्री स्टिचेस की हम टू बाय वन की राइट केबल बनाएँगे। इन टू स्टिचेस को ऐसे फ्रॉम the front side और ये फ़र्स्ट वन को थ्रो the back side ऐसे ले लिया। Now again shift into the left needle और इन तीनों को हम उल्टा बुन लेंगे। Purl these three stitches one two and three then purl the next stitch next stitch को हम उल्टा बुनेंगे। ये टू टाइम हमारा पैटर्न बन गया। लास्ट में हमारा एज स्टिच होगा तो उसे हम उल्टा ही बुन लेंगे purl the edge stitch so friends after the four rows ये पैटर्न ऐसे करके हमारे पास तैयार हो गया। इसके बाद फिर से हम अपनी one to four rows repeat करते जाएँगे तो हमें कंटिन्यूसली अपना खूबसूरत सा ये पैटर्न ऐसे करके मिल जाएगा। I hope you will like my video. Thank you for watching my video and enjoying knitting with us.